Study tips पर। दोस्तों, आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। आज है 29 मई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। दोस्तों, चलते हैं अपने सेशन की ओर। और दोस्तों, सेशन पर जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ लिंक पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम हमारे चैनल के हमारे यूट्यूब चैनल के टेलीग्राम से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। तो दोस्तों, आप टेलीग्राम चैनल पर जाएं और वहां पर आप वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आज का पहला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला कार, स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों, ये मनाया जाता है 28 मई को, 28 मई को मनाया जाता है। और ये जो उन्नीस सौ सतासी में कोस्टारिका में W G N R R, W G N R R एक संस्था है दोस्तों, जिसका फुल फॉर्म है डब्ल्यू जी एन आर आर का women's women global network, global network for for reproductive rights, reproductive rights. तो ये एक संस्था है राइट्स। तो इसका जो हुआ था उन्नीस सौ सतासी में कोस्टारिका में एक मीटिंग हुआ था, इसमें इस दिन से उन्नीस सौ सतासी से ही इस दिन को मनाने का शुरुआत किया गया, अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस। और बात करते हैं डब्ल्यू जी एन आर आर का, डब्ल्यू जी एन आर आर का हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? तो इसका हेडक्वार्टर है एम्स्टर्डम नीदरलैंड में, एम्स्टर्डम नीदरलैंड। और इसके जो, इसका जो स्थापना किया गया था, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुआ और इस दिवस को मनाने का स्टार्टिंग 28 मई उन्नीस सौ सत्तासी से स्टार्ट हुआ था। तो याद रहेगा इतना दोस्तों। और बात करते हैं नीदरलैंड की, तो नीदरलैंड का कैपिटल है एम्स्टर्डम और नीदरलैंड के चार लगातार चार बार के प्रधानमंत्री बने हैं मार्क रूट। तो ये हो गई हमारे इस क्वेश्चन से रिलेटेड सारे फैक्ट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की। दोस्तों, अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले मई मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है वो हम अपने वीडियोस में रिवाइज करते हैं। तो चलते हैं हम अपने मई मंथ के सारे डेज को रिवाइज करते हैं। एक मई को मनाया गया इंटरनेशनल लेबर डे और उसी दिन मनाया गया दोस्तों मई डे, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस और मई दिवस। दो मई को मनाया गया वर्ल्ड लाफ्टर डे, अब तक आपको याद हो गया होगा अगर आप हमारे वीडियोस को डेली देखते हैं। दो मई को मनाया गया वर्ल्ड लाफ्टर डे यानी कि विश्व हास्य दिवस। इस बार तो दो मई को मनाया गया वर्ल्ड लाफ्टर डे, लेकिन दोस्तों क्या ये फर्स्ट इसी दिन मनाया जाता है? तो नहीं, फर्स्ट संडे ऑफ मे को यानी कि मई के पहले संडे को, रविवार को ये मनाया जाता है। तीन मई को प्रेस फ्रीडम डे मनाया जाता है और चार मई को coal miners day, international fire fighters day और वर्ल्ड अस्थमा डे इसी दिन मनाया जाता है, मनाया गया है। लेकिन ये मनाया जाता है मई के फर्स्ट ट्यूसडे में। सात मई को मनाया गया वर्ल्ड एथलेटिक्स डे और रविंद्रनाथ टैगोर जयंती। आठ मई को मनाया गया World Red Cross Day, World Thalassemia Day. ग्यारह मई को मनाया गया नेशनल टेक्नोलॉजी डे, बारह मई को मनाया गया इंटरनेशनल नर्स डे और पंद्रह मई को मनाया गया इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज यानी कि परिवारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। सत्रह मई को मनाया गया World Telecommunication Day, World Hypertension Day. अठारह मई को मनाया गया World AIDS Vaccine Day, International Museum Day. ठीक है दोस्तों, इक्कीस मई को मनाया गया National Anti Terrorism Day, National Endangered Species Day. इस बार तो मनाया गया इक्कीस मई को, लेकिन क्या ये इक्कीस मई को मनाया जाता है? तो नहीं, ये मनाया जाता है मई के थर्ड फ्राइडे में। आपको याद रखना है मई के थर्ड फ्राइडे में या ये मनाया जाता है। बाईस मई को कौन सा डे मनाया गया? तो बाईस मई को मनाया गया International Day for Biological Diversity. तो बाईस मई के बाद आता है इंपॉर्टेंट डे तेईस मई। तेईस मई को मनाया गया था World Turtle Day, World Turtle Day. और चौबीस मई को मनाया गया था कॉमनवेल्थ डे। पच्चीस मई को मनाया गया इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रंस डे और उसी दिन मनाया गया था वर्ल्ड थायराइड डे। अट्ठाईस मई को हमने बात किया था कल वर्ल्ड हंगर डे और आज हमने बात किया है अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस और इसके बारे में हमने चर्चा किया। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गार्डियन मिनिस्टर यानी कि अभिभावक मंत्री को नियुक्त किया है? तो दोस्तों ये है असम के राज्य सरकार ने गार्जियन मिनिस्टर को नियुक्त किया है। ये गार्डियन मिनिस्टर क्या है? तो गार्डियन मिनिस्टर का काम होगा कि जो स्टेट और जो स्टेट और केंद्र के सेंट्रल के जो स्कीम्स होंगे, उन स्कीम्स होंगे, पॉलिसीज़ होंगे, उनको उनका देखरेख करना, उनका क्या इम्प्लीमेंटेशन है, उनका रख उनका ऑब्जर्वेशन करना, सुपरविजन करना, ये गार्डियन मिनिस्टर का काम होगा। इनको चौंतीस जिलों मतलब यानी कि असम के चौंतीस डिस्ट्रिक्ट्स में ये गार्जियन मिनिस्टर को देख देख रेख करने को कहा गया है और इस गार्डियन मिनिस्टर का संख्या है तेरह। तो बात करते हैं असम की, तो असम के यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों, असम के जो सीएम हैं वो अभी हाल ही में बने हैं हेमंत बिस्व शर्मा। हेमंत बिस्व शर्मा को ब, की बात करें तो ये बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट भी है और इन्हें अभी हाल ही में बैडमिंटन बी डब्ल्यू एफ का मेंबर भी इलेक्ट किया गया है। बिहार की बात करते हैं तो बिहार के सीएम है नीतीश कुमार और यहाँ की जो गवर्नर हैं वो है फागू चौहान। झारखंड की बात करें तो हेमंत सोरेन यहाँ के सीएम हैं और यहाँ का जो मुख्यमंत्री गवर्नर हैं वो है द्रौपदी मुर्मू। और अगर नागालैंड की बात करें दोस्तों तो नागालैंड के जो सीएम हैं वो है आपका नेफ्यू रियो। ठीक है दोस्तों, याद रखना है आपको नागालैंड का सीएम, यहाँ के सीएम तो नेफ्यू रियो हैं, लेकिन बात करें यहाँ के गवर्नर कौन है तो आर एन रवि, नागालैंड के गवर्नर हैं आर एन रवि। तो आपको इन इसको इन क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी फैक्ट होते हैं, जो सीएम और गवर्नर हम करते हैं हर क्वेश्चन के से रिलेटेड, वो आपको याद रखना है क्योंकि डेली वाइज पर हम इसे रिवीजन भी कर रहे हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? तो हमारा अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक में अंपायरिंग करने वाले भारत देश के एकमात्र व्यक्ति कौन होंगे? तो दोस्तों इनका नाम है अशोक कुमार। अशोक कुमार टोक्यो ओलंपिक में अंपायरिंग करने वाले भारत के एकमात्र भारतीय होंगे दोस्तों। तो अशोक कुमार जो होंगे वो कुश्ती, कुश्ती के रेफरी होंगे, कुश्ती के रेफरी होंगे, कुश्ती जो होता है उसके रेफरी होंगे। और ये जो यू डब्ल्यू डब्ल्यू होता है दोस्तों, यू डब्ल्यू डब्ल्यू यानी कि जो यूनियन वर्ल्ड रेसलिंग वाला जो संस्था है उसके द्वारा एक पैनल जारी किया गया। उस पैनल में अशोक कुमार जी का नाम आया था कि ये जो है टोक्यो ओलंपिक में कुश्ती के, कुश्ती मैच के रेफरी बनेंगे और ये भारत देश के एकमात्र व्यक्ति हैं। ठीक है दोस्तों, और बात करते हैं यू डब्ल्यू डब्ल्यू की, तो यू डब्ल्यू डब्ल्यू में के रेफरी के रेफरी जो होते हैं उनके शिक्षक के तौर पर भी अशोक कुमार काम करते हैं। यहाँ पर है अमित पंघाल। तो दोस्तों अमित पंघाल जो है इन्हें अभी, इन्हें अभी किस चीज़ के लिए ये क्या किया है, तो ये Amit Panghal Olympic, Olympic qualifier match में, ओलंपिक क्वालिफायर मैच में कांस्य पदक जीता है दोस्तों। ये वी के पांडियन की बात करें तो वी के पांडियन जो है दोस्तों इसे अभी F I H, F I H president award दिया गया है। वी के पांडियन को F I H president award दिया गया है। और नरिंदर ध्रुव बत्रा की बात करें तो दोस्तों नरिंदर ध्रुव बत्रा जो हैं अभी एफ I H के, एफ I H के मेंबर भी इलेक्ट हुए हैं, मेंबर भी इलेक्ट हुए हैं। और हॉकी इंडिया के, हॉकी इंडिया के ये प्रेसिडेंट भी हैं नरेंद्र ध्रुव बत्रा। तो यहाँ ये हो गई बात हमारे इस क्वेश्चन की। हमारा अगला क्वेश्चन है international week of solidarity with the people of non self governing territories, गैर स्वशासी क्षेत्रों के लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह कब मनाया जाएगा? तो दोस्तों गैर स्वशासी का मतलब होता है वैसे लोग जिनका कि जो मतलब जो गवर्नमेंट है या फिर जो, जो कि गवर्नमेंट फिक्स नहीं है, वो ऐसे वैसे इधर उधर भटक रहे हैं। तो गैर स्वशासी क्षेत्र के लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह मनाया जाएगा 25 से 31 मई, और ये यूएन के द्वारा मनाया जाएगा। यू, यूएन के द्वारा दोस्तों ये मनाया जाएगा। और यूएन के द्वारा, तो यूएन की बात करते हैं तो यूएन के चीफ अभी एंटोनियो गुटेरस है दोस्तों। और ये किस दिन, किस कब से मनाया जा रहा है, तो छः दिसंबर, छः दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे से, उन्नीस सौ निन्यानवे से इस सप्ताह को मनाया जा रहा है। गैर स्वशासी क्षेत्र के लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह 6 दिसंबर 1999 से मनाया जा रहा है। और इस, इस बार यानी कि 2021 को ये मनाया गया, 25 से 31 मई को मनाया जाएगा, तक मनाया जाएगा, जो कि अभी चल रहा है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह। अगला क्वेश्चन है seven lessons from Everest expedition learning from life and business. ये जो किताब है दोस्तों ये किसकी रचना है, तो दोस्तों ये आदित्य गुप्ता की किताब है। इस किताब में इन्होंने अपने बारे में लिखा है कि एवरेस्ट माउंटेन पर जो ये चढ़े हैं तो ये, ये इनका ये अपना ये जो है अनुभव इसमें शेयर किया है आदित्य गुप्ता साहब ने। तो अब यहाँ पर बात आती है अवतार सिंह की। तो अभी अवतार सिंह ने रिसेंट में एक बुक लिखा है नेहरू तिब्बत एंड चाइना, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, आपको इसे याद रखना है, नेहरू तिब्बत एंड चाइना, ठीक है। शिवशंकर मेनन, इन, इन्होंने भी एक अभी किताब लिखा है दोस्तों, हाल ही में इनके द्वारा एक किताब लिखा गया है India and India and Asia geopolitics, India and Asia geopolitics. आपको ये भी याद रखना है कि शिवशंकर मेनन साहब के द्वारा एक बुक लिखा गया है India and Asia geopolitics. Neena Gupta, Neena Gupta की एक ऑटोबायोग्राफी है दोस्तों जिसका नाम है सच कहूँ तो, सच कहूँ तो। तो आपको ये सारे बुक्स याद रखने हैं, जो भी क्वेश्चंस आते हैं उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं जो वो हम यहाँ पर कवर करते जाते हैं। अगला क्वेश्चन है अलका रघुवंशी जिनका निधन हाल ही में हो गया वो कौन थे? तो ये थे दोस्तों आर्ट क्यूरेटर, आर्ट क्यूरेटर थे ये। ये एक पहली, ठीक है दोस्तों, ये फर्स्ट पहली प्रशिक्षित आर्ट क्यूरेटर थी। आर्ट क्यूरेटर का काम क्या होता है? आर्ट क्यूरेटर का काम होता है कि ये कला को निरीक्षक करते हैं, कला निरीक्षक के रूप में काम करते हैं किसी म्यूजियम में, किसी आर्ट गैलरी में या इसी तरह के कोई बड़े-बड़े जो भवन होते हैं आर्ट से रिलेटेड उसके एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होते हैं। तो ये एक आर्ट क्यूरेटर थी और इसीलिए ये इसीलिए इसको ये इम्पोर्टेंट बनता है दोस्तों, क्योंकि ये देश की पहली कला निरीक्षक थी और इनका निधन हाल ही में हो गया है। अगला क्वेश्चन है कि इंटरनेशनल ENI अवार्ड किन्हें मिला है, 2020 वाला अवार्ड किन्हें मिला है? तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे C N R, C N R Rao को international, international ENI international award से सम्मानित किया गया है। दोस्तों इस अवार्ड को एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड भी कहा जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि for research in energy frontier, तो ENI अवार्ड को एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड भी कहा जा सकता है और कहा जाता भी है दोस्तों। इस अवार्ड को एनर्जी रिसर्च का, एनर्जी रिसर्च का नोबेल प्राइज भी बोला जाता है। एनर्जी रिसर्च में नोबेल प्राइज भी, एनर्जी रिसर्च का नोबेल प्राइज भी इस अवार्ड को बोला जाता है। और ये जो इंटरनेशनल ENI अवार्ड है, बात करेंगे कि ये आप बोलेंगे कि कब इसको इनको मिला जाएगा, मिलेगा, तो ये मिलेगा 14 अक्टूबर को और ये मिलेगा रोम में, ठीक है। रोम जो है इटली की राजधानी है दोस्तों, और यहाँ पर इनको ये अवार्ड 14 अक्टूबर को मिलेगा। और किस क्षेत्र, क्षेत्र में मिलता है ये अवार्ड? तो एनर्जी, ये एक साइंटिस्ट हैं और एनर्जी रिसर्च का इसे नोबेल कहा जाता है, एनर्जी फ्रंटियर अवार्ड भी कहा जाता है इसे दोस्तों। तो ये बात हो गई। बात करते हैं इटली की, तो इटली का कैपिटल है दोस्तों रोम और यहीं पर मिलेगा। और इसकी जो करेंसी चलती है वो है लीरा। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है दोस्तों वो है मार, प्राइम मिनिस्टर जो है वो है मारियो द्रागी, मारियो द्रागी साहब। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है सर्गियो वो माला माटारेला, ठीक है, माटारेला। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है ट्राइफेड और नीति आयोग किस योजना को लागू करने के लिए आपस में साझेदारी करेंगे? यानी कि ट्राइफेड और नीति आयोग एक योजना है, उस योजना को लागू करने के लिए आपस में मिलकर काम करने वाले हैं, तो वो योजना है जन वन धन योजना। ठीक है दोस्तों, वन धन योजना। तो ये जो ट्राइफेड है, इसका जो फुल फॉर्म होता है ट्राइफेड का, वो आप एक बार करके देख लें। तो इसको होता है tribal tribal cooperative tribal cooperative marketing develop marketing marketing development federation of India, federation of India. तो ये जो ट्राइफेड है और नीति आयोग, तो नीति आयोग के बारे में तो आप लोग जानते ही हैं, इन दोनों के द्वारा मिलकर ये वन धन योजना को लागू किया जाएगा। और वन धन योजना क्या है? तो वन धन योजना जो है आदिवासी क्षेत्र, यानी कि आदिवासी क्षेत्र या फिर जंगलों में रहने वाले लोगों के लिए जो उनके आजीविका, जो वो लोग कैसे खान पान करेंगे, उनका अर्निंग कैसे होगा, उसका देखरेख ये वन धन योजना के तहत किया जाएगा। ठीक है, तो ये बात हो गई। तो ये एक योजना है पीएम आशा, जो कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का योजना है। नवीन रोजगार छत्री योजना, ये दोस्तों ये एक योजना है, यूपी गवर्नमेंट का योजना है, नवीन रोजगार छत्री योजना। आपसे अगर पूछा जाए कि नवीन रोजगार छत्री योजना कहाँ की योजना है, तो आपको बताना है यूपी। और जल जीवन हरियाली योजना कहाँ का योजना है, तो ये है बिहार का। दोस्तों बात करें बिहार की, तो यहाँ के सीएम नीतीश कुमार और गवर्नर है फागू चौहान। या और यूपी की बात करें तो आदित्यनाथ और यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, और आनंदीबेन पटेल मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं। तो आपको इन सारे फैक्ट को भी याद करते चलना है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, आईएनसीबी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? यानी कि इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड का अध्यक्ष घोषित किया गया है, नियुक्त किया गया है जगजीत पावडिया को। जगजीत पावडिया को इन्हें अभी इंटरनेशनल, और ये जो थी एक former former narcotics Indian Indian department, India में जो नारकोटिक्स डिपार्टमेंट है उसकी अभी प्रेसिडेंट भी ये थी दोस्तों। तो इस इनको इनको आईएनसीबी का अध्यक्ष अभी नियुक्त किया गया है। और ऐसा इन्हें ये जो नियुक्त होने वाली ये फर्स्ट इंडियन होगी दोस्तों, फर्स्ट इंडियन होगी, इसीलिए ये क्या होता है, इंपॉर्टेंट बन जाता है हमारे लिए। और ये जो आईएनसीबी है, आईएनसीबी यानी कि इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड, इसका जो स्थापना किया गया था वो 1968 में किया गया था, 1968 में किया गया था इसकी स्थापना। तो ये हो गई बात हमारे आईएनसीबी से रिलेटेड। और इसके जो अभी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है वो है जगजीत पावडिया, प्रेसिडेंट, इन्हीं को नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, स्मार्ट किचन योजना किस राज्य की योजना है? तो स्मार्ट किचन योजना केरल सरकार की योजना है, बहुत इंपॉर्टेंट योजना है, आपको इसे याद रखना है। ये इस तरह के एग्जाम क्वेश्चन एग्जाम में बन जाते हैं। तो बात करते हैं केरल की, तो केरल के जो सीएम है दोस्तों वो है पिनराई विजयन, और केरल के सीएम है पिनराई विजयन, और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है दोस्तों, गवर्नर हैं, वो है आरिफ मोहम्मद खान। ठीक है, आपको इसे याद रखना है, आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के क्या है, गवर्नर हैं। बात करते हैं कर्नाटक की, तो कर्नाटक के जो सीएम है दोस्तों वो है बी एस येदियुरप्पा, और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है बजूभाई वाला, बजूभाई वाला। आपको ये भी याद रखना है क्योंकि सारे फैक्ट को हम डिटेल में कवर करते जाते हैं, बजूभाई वाला। और कर्नाटक, आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ के जो सीएम है दोस्तों वो है वाई एस आर यानी कि जगन मोहन रेड्डी। ठीक है दोस्तों, और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन। तेलंगाना की बात करें तो के चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव यहाँ के सीएम हैं, और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है तमिल सई सुंदर। तो दोस्तों बात करते हैं केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, मतलब इन चार राज्यों के में जो है स्मार्ट किचन योजना केरल की योजना है। तो इन चार राज्यों में अभी हाल ही में कौन-कौन सी योजनाएं आई है दोस्तों, कौन सी योजना यहाँ लॉन्च किए गए हैं, उसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। अगर केरल की बात करें, केरल की बात करें दोस्तों तो केरल में आया है अभी योजना लॉन्च किया गया है Saranya self employment scheme, Saranya, Saranya self employment scheme यहाँ की बहुत इंपॉर्टेंट अभी स्कीम इसको लॉन्च किया गया है, आपको इसे याद रखना है। Saranya self employment scheme Kerala में लॉन्च किया गया है। दूसरा स्कीम यहाँ पर लॉन्च किया गया है वर्क नियर होम, यानी कि कोविड पेंडेमिक को देखते हुए यहाँ पर एक स्कीम को लॉन्च किया गया है वर्क नियर होम। और एक भी यहाँ एक और ये जो महत्वपूर्ण योजना है दोस्तों वो है गौ समृद्धि प्लस स्कीम, गौ समृद्धि प्लस स्कीम। तो ये कुछ योजनाएं हैं जो अभी हाल ही में, हाल ही में केरल गवर्नमेंट के द्वारा इंप्लीमेंट किए गए हैं। उन योजना को आपको याद रखना है, कौन-कौन सी योजना है, Saranya self employment scheme, work near home और गौ समृद्धि योजना। बात करते हैं कर्नाटक की, तो हम लोग अगले स्लाइड ले लेते हैं इसके लिए। तो कर्नाटक का जो स्कीम है, कर्नाटक के स्कीम है दोस्तों, ये है एक जन सेवक स्कीम। ठीक है, जन सेवक स्कीम आपको याद रखना है। ये भी हाल ही में कर्नाटक सरकार के द्वारा इसे अभी लॉन्च किया गया है जन सेवक स्कीम को। गंगा कल्याण योजना, गंगा कल्याण योजना कर्नाटक की योजना है, गंगा कल्याण योजना। और बात करें यहाँ पर तो यहाँ है सूर्य रायथा स्कीम, यहाँ एक स्कीम है सूर्य रायथा स्कीम, रायथा स्कीम। तो आपको इसे बहुत, मतलब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है, इसको याद रखना है। ये कर्नाटक का स्कीम है सूर्य रायथा स्कीम। अच्छा, इसकी क्या विशेषता है, तो ये दोस्तों फर्स्ट टाइम इंडिया में, फर्स्ट टाइम इंडिया में इस तरह का इम्प्लीमेंटेशन, इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा। इसमें है कि जो सोलर पावर के द्वारा पंप्स, जो फार्मर्स होते हैं वो सोलर पावर को यूज करके पंप के द्वारा सिंचाई करेंगे। तो ये है सूर्य रायता स्कीम कर्नाटक सरकार का। यहाँ पर एक और स्कीम है free laptop scheme, free laptop scheme, और एक है Vidya Gama scheme, free laptop scheme और Vidya Gama scheme, Vidya Gama scheme. तो ये कुछ स्कीम्स हैं, कुछ योजनाएं हैं जो कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा अभी लॉन्च किए गए हैं। हम बात कर लेते हैं तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा कौन-कौन से स्कीम को अभी लॉन्च किया गया है। दोस्तों मई में 2021 में कौन-कौन से स्कीम को लॉन्च किया गया और कौन इंपॉर्टेंट है। तो कर्नाटक तेलंगाना सरकार का है बालिका, बालिका आरोग्य रक्षा किट, बालिका आरोग्य रक्षा किट, ठीक है दोस्तों। उसके बाद शादी मुबारक, शादी मुबारक योजना आपसे पूछा जाए कि शादी मुबारक योजना कहाँ की योजना है, तो तेलंगाना आपको याद रखना है। कल्याण लक्ष्मी, कल्याण लक्ष्मी पथकम, ठीक है, कल्याण लक्ष्मी, लक्ष्मी पथकम, ठीक है दोस्तों, आपको याद रखना है। कल्याण बालिका आरोग्य, आरोग्य योजना, ठीक है, बालिका का आरोग्य रक्षा किट वाला जो स्कीम है, रक्षा किट वाला स्कीम, शादी मुबारक, कल्याण लक्ष्मी पथकम, और एक योजना है सिंगल वुमेन, ठीक है, single women pension scheme, single women pension, pension scheme. तो ये तेलंगाना की कुछ स्कीम्स थे। अब हम लोग देख लेते हैं आंध्र प्रदेश के। तो आंध्र प्रदेश के जो कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम है वो है आंध्र प्रदेश के Y S R, Y S R Cheyutha, ठीक है, वाई एस आर चेयुथा आपको याद रखना है। वाई एस आर चेयुथा कहाँ की स्कीम है, तो ये है आंध्र प्रदेश की। और Y S R, Y S R यहीं की स्कीम है, वाई एस आर आरोग्य रक्षा स्कीम, आरोग्य रक्षा स्कीम, आरोग्य रक्षा स्कीम। और यहाँ के जो हैं वो है जगन्ना, जगन्ना गुरु, जगन्ना गुरु मुद स्कीम, ठीक है। तो आपको ये कुछ स्कीम्स, ये कुछ योजनाएं हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और अभी हाल ही में इन योजनाओं को इन राज्य सरकारों द्वारा लॉन्च किया गया है, तो आप इसको इसे याद रखना है। दोस्तों आज के लिए इतना ही current affairs, आज के लिए यही, यहीं पर हम लोग अपने सेशन को विराम देते हैं। आपको अगर ये सेशन अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद आप एक बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे आपको इस तरह के यूजफुल वीडियो हमारे चैनल पे जो यूजफुल वीडियो आते हैं उसकी अपडेट आपको, उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और आप पीडीएफ को, पीडीएफ को डाउनलोड करके आप पढ़ाई कर सकते हैं दोस्तों। तो ये रही आज की बहुत इंपॉर्टेंट current affairs. हम लोग मिलेंगे कल के सेशन में ऐसे ही बहुत सारे इंपॉर्टेंट current affairs के साथ और उससे रिलेटेड फैक्ट के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए अलविदा। आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें, यही हमारी।